वेलकम टू सपनो का रही से हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनो का रही से पे स्वागत करते हैं आज हम जिस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर हाथी देखना या हाथी का मास खाना अगर कोई विक्ति सपने के अंदर हाथी देखे तो इसका मतलब है आज से कुछ समय पहले हाथी राजाओं की सवारी हुआ करते थे तो सपने के अंदर हाथी का देखना किसी राजा को देखना है या फिर किसी ऐसे विक्ती को देखना है जो बिजनस में, पावर में, रिष्टे में या किसी भी तरह आप से बड़ा हो और अगर कोई व्यक्तिस अपने के अंदर ये देखे कि हाथी ने आप से कुई चीज ली है तो इसका मतलब है कि पावर में जो व्यक्ति भी आप से ज्यादा हो जो मैंने अभी बताए हैं वो आपको कोई नुकसान पहुँचाएंगे और अगर कोई वेक्तिस अपने के अंदर ये देखे कि उसने हाथी से कोई चीज ली है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला जो है वो अपने सीनियर से, अपने माता पिता से, अपने दादा दादी से या फिर अपने बिजनस में पार्टनर से या किसी ऐसे वेक्तिसे जिसकी हेल्प से आप अपनी लाइफ बिता रहे हैं उससे आपको कुछ मिलेगा और अगर कोई वेक्तिस अपने के अंदर ये देखे कि उसने हाथी का मास्क खाया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला Real Life के अंदर किसी officer से अगर job करता है तो अपने senior से अगर student है तो अपने teacher से अगर business करता है तो किसी दूसरे business man बेक्ती से या फिर power में ز्यादा किसी बेक्ती से सपना देखने वाला कोई रूपया पैसा या उसके आदिश को पाएगा मैं आशा करता हूं अपने की व्याख्या के साथ